नमस्कार, मैं प्रिया राज, आप देख रहे हैं ek news 24। आपको बता दें कि इन दिनों बिहार की राजनीति में बड़े फेरबदल देखने को मिल रहे हैं। हालांकि सबसे बड़ी बात हो जाती है कि बिहार के मुख्यमंत्री के मंत्रिमंडल में क्या कुछ चल रहा है, ये बहुत बड़ी बात हो जाती है और यही मामले सियासी गलियारों में हलचल भी तेज कर देती हैं। इन दिनों ashok chaudhary का एक पोस्ट लगातार सोशल मीडिया पे कई बड़ी बातें बयां करती रही, लेकिन उनका एक पोस्ट को लेकर बिहार के मुख्यमंत्री पर तंज कसना शुरू हो चुका था। लोगों का साफ तौर पे कहना था कि ये पोस्ट कहीं ना कहीं बिहार के मुख्यमंत्री पर बयानबाजी के तौर पे किया जा रहा है। लेकिन जैसे ही बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar ashok chaudhary को अपने आवास बुलाते हैं, बैठक जारी होता है, तो लोगों के अंदर ये उत्सुकता हो जाती है, लोग कई बड़ी क्यासे भी लगाए लगाने लगते हैं। लोगों का साफ तौर पे कहना रहता है कि अब इस मुलाकात में बड़ी बातें निकलकर सामने आएगी, ashok chaudhary को डांट फटकार लगाई जाएगी। लेकिन जो तस्वीरें इस बैठक के बाद निकलकर सामने आती है वो कहीं ना कहीं लोगों को हैरान कर देने वाली होती है, क्योंकि ashok chaudhary के साथ जो तस्वीरें, सीएम नीतीश के साथ जो तस्वीरें साझा होती है, इसमें साफ तौर पे दोनों गले लगे मिले रहते हैं और इसके बाद से ही ashok chaudhary को बड़ा पद मिल जाता है। जी हाँ, उन्हें राष्ट्रीय महासचिव बना दिया जाता है। लेकिन अब पद मिलने के बाद भी लोगों के अंदर ये उत्सुकता और हैरान करने वाली बात हो गई है कि क्या ये पद वाकई पद है या फिर कहा जाए तो इसमें भी कोई खेला है। जिस तरह से बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar अपनी बदला लेना हर किसी से जानते हैं और ashok chaudhary के सोशल मीडिया उस पोस्ट से कहीं ना कहीं बिहार के मुख्यमंत्री नाराज तो जरूरी हुए थे और यही अटकलें लगाई जा रही है कि राष्ट्रीय महासचिव का पद मिलना उनके लिए खुशखबरी है या दुखखबरी। तो आइए हम आपके बीच साझा करते हैं कि आखिरकार पूरा मामला क्या है। सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर कथित रूप से मुख्यमंत्री nitish kumar की उम्र को लेकर लाइनें लिखकर चर्चा में आए ashok chaudhary काफी ज्यादा अटकलें तेज हो गई थी। इस विवाद के बाद nitish kumar ने उन्हें मिलने के लिए बुलाया। उसके बाद दोनों की मुस्कुराते हुए तस्वीरें भी सामने आई। इस प्रकरण के बाद ashok chaudhary को jdu महासचिव बनाया गया और अब सवाल उठ रहे हैं कि महासचिव बनाया जाना ashok chaudhary का प्रमोशन है या डिमोशन। इस तरह की कई बड़ी बातें निकलकर सामने आ रहे हैं। आपको बता दें कि jdu के राजनीति में अंदरूनी झगड़े का आलम भी अजीब है। जी हां, आला कमान का नया फैसला चर्चा का विषय बना हुआ है। लोग अपने अपने हिसाब से इसकी समीक्षा में लगे हुए हैं। जी हां, मुख्यमंत्री nitish kumar ने बतौर पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जो निर्णय किया है उसमें दोनों गुटों में उत्साह है। राजनीति जगत में इसलिए कहा जाता है कि nitish kumar होम्योपैथी इलाज करते हैं। जी हां, ऐसी कई बड़ी बातें निकलकर सामने आने लगती है जब बिहार के मुख्यमंत्री नए फैसले लेते हैं। दरअसल jdu के भीतर गुटबाजी चरम पर है और इसमें एक गुट ऐसा है जो समता काल से साथ चल रहा है और दूसरा गुट जो अन्य दलों से आए और nitish kumar की किचन कैबिनेट में शामिल हो गए।
राजनीतिक गलियारों में उनका दूसरा नाम भुंजा पार्टी समूह भी कहा जाता है। जी हाँ, एकजुट जो ashok chaudhary को गुड बुक में नहीं रखता, वह तो मान के चल रहा था कि ashok chaudhary का अब तो खेल खत्म, लेकिन nitish kumar को डायरेक्ट हिट कर अपनी शामत ashok chaudhary ने बुला ली है और अब बस nitish kumar का होम्योपैथी इलाज बाकी है। आपको बता दें, कहा तो ये भी जा रहा है कि मुख्यमंत्री nitish kumar ने कविता प्रकरण के बाद तुरंत ashok chaudhary को अपने सरकारी आवास बुलाया। तब उनके विरोधियों को लगा कि आज तो सफाया तय, लेकिन ashok chaudhary प्रफुल्लित होते हुए निकले और फोटो भी खिंचवाई, मीडिया को उपलब्ध भी कराया। पर nitish kumar ने ashok chaudhary को लेकर एक नया फैसला भी लिया और इस फैसले के तहत ashok chaudhary को राष्ट्रीय महासचिव की जिम्मेदारी दी। पर इस फैसले के दो अर्थ निकाले जा रहे हैं। हालांकि राष्ट्रीय महासचिव बनने के बाद ashok chaudhary की मुस्कान अपने तमाम विरोधियों को परास्त करने के लिए काफी है। यहां तक कि इनकी बेटी और समस्तीपुर से लोक जनशक्ति पार्टी आर की सांसद shambhavi chaudhary ने तो एक कविता के जरिए एक बड़ा संदेश अपने पिता के विरोधियों को दे डाला। जी हां, अगर हम आपको बता दें, पिता का मर्म समझाए तो आपको बता दें कि उन्होंने साफ तौर पे लिखा है कि बांधने इनको जो आया है, जंजीर बड़ा क्या लाया है। यदि उन्हें बांधने चाहे मन तो पहले बांध अनंत गगन, सुने तो साध ना सकता है तो उन्हें बांध कब सकता है। जैसा कि अभी आपने इस पंक्ति को सुना, shambhavi chaudhary ने अपने पिता को लेकर के ये पंक्ति लिखी है और उनके विरोधियों को साफ तौर पे जवाब भी दे दी है। लेकिन इस फैसले के बाद jdu का वह खेमा भले ही खुलकर nitish kumar के फैसले का विरोध तो नहीं कर रहा है, लेकिन ऑफ द रिकॉर्ड कहते हैं, दिल को बहलाने को गाली दिए ख्याल अच्छा है। आगे कहते हैं कि ashok chaudhary अपने डिमोशन से खुश है तो कोई क्या कर सकता है। ashok chaudhary तो कोई अकेले राष्ट्रीय महासचिव नहीं है, इनके पहले दो महासचिव बन चुके हैं। पहले मनीष वर्मा, फिर हाल ही में jdu में आए श्याम रजक को राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया और तीसरे नंबर के राष्ट्रीय महासचिव हैं। तो दुनिया को तो पता ही है कि राष्ट्रीय महासचिव मनीष वर्मा के रहते कोई भी क्या अपने मन की कर पाएगा। और विरोधी खेमा अपने डिमोशन वाले तर्क को यह कहकर भी साबित करते हैं कि राष्ट्रीय महासचिव रहने पर मंत्री पद जाना तय है। अब तक jdu के इतिहास में कोई भी राष्ट्रीय महासचिव मंत्री नहीं रहा है और एक चर्चा तो यह है कि इन्हें झारखंड का प्रभारी बनाकर बिहार की राजनीति से अलहदा न कर दिया जाए। तो जैसा कि अभी आपने सुना कि एक तरफ ashok chaudhary की कहा जाए तो राष्ट्रीय महासचिव बनने की प्रमोशन को लेकर के इसे डिमोशन के तौर पे भी देखा जा रहा है, क्योंकि बिहार के मुख्यमंत्री जब भी कोई फैसला लेते हैं तो वो फैसला न सिर्फ प्रमोशन बल्कि डिवोशन के तर्क पर भी चला जाता है। और यही कारण रहा है कि ashok chaudhary के राष्ट्रीय महासचिव बनने के बाद अटकलें तेज हो गई है। अब बात आती है मनीष वर्मा की, जिन्हें राष्ट्रीय महासचिव बनाया गया था। तो कयासें ये भी लगाई जा रही है कि मनीष वर्मा के रहते हुए ashok chaudhary क्या अपने मन के कर पाएंगे।
लेकिन राष्ट्रीय महासचिव तो श्याम रजक को भी बनाया गया। इससे ये भी अटकलें अब तेज हो गई है कि कहीं ना कहीं Ashok chaudhary को ये पद देकर या झारखंड में उन्हें पद की गरिमा देकर के कहीं ना कहीं बिहार से उन्हें अलहदा कर दी जाए, इस तरह की बड़ी कयासें लगाई जा रही है। लेकिन Ashok chaudhary अपने प्रमोशन से भी खुश है और डिमोशन से भी खुश है। और आपने shambhavi chaudhary यानी उनकी बेटी का जो पंक्ति सुना, वो तो विरोधियों को कहा जाए तो तर्क देने में भी काफी काबिले तारीफ बटोर रही है। shambhavi chaudhary का वो पंक्ति सोशल मीडिया पे इस वक्त सबसे ज्यादा ट्रेंड कर रहा है, क्योंकि अपने पिताजी की बधाई के साथ साथ उन्होंने विरोधियों को भी करारा जवाब दे दिया है। तो आज के लिए इतना ही। ऐसे तमाम खबरों के लिए आप बने रहिएगा ek news 24 पर। अगर आप हमें YouTube चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे YouTube channel ek news 24 को सब्सक्राइब कीजिएगा। फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो और लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।